नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं शरीर को हेल्दी रखने के लिए जितनी विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत होती है उतनी ही ज़्यादा ज़रूरत होती है आयरन की। दोस्तों, आयरन का शरीर में एक सही मात्रा में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आयरन की कमी की वजह से बहुत सारी शरीर में प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसलिए आयरन की कमी कभी शरीर में नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, आयरन की अगर आपके शरीर में कमी हो गई है तो आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसे ड्राई फ्रूट्स के बारे में बता रहे हैं जो कि खास तौर पर शरीर से आयरन की कमी को दूर करने के लिए जाने जाते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं वो 10 ड्राई फ्रूट कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों, 10 ड्राई फ्रूट की लिस्ट में पहले नंबर पर आता है बादाम। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि बादाम खाना हर किसी को पसंद होता है। दोस्तों, बादाम एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जो खाने में टेस्टी भी लगता है, लेकिन इसके टेस्ट को एक तरफ हटा लिया जाए तो यह शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ड्राई फ्रूट माना जाता है। दोस्तों, बात करें आयरन की, तो जब भी शरीर में आयरन की कमी हो जाती है तो आपको बादाम ज़रूर खाने चाहिए। आपको बता दें कि 10 ग्राम ड्राई रोस्टेड बादाम में 0.5 मिलीग्राम आयरन होता है। इसमें आयरन के अलावा कैल्शियम और मैग्नीशियम भी पाए जाते हैं, जो कि शरीर को हेल्दी रखने का काम बहुत ही बढ़िया तरीके से करते हैं। दोस्तों, दूसरे नंबर पर जो ड्राई फ्रूट आता है वो है काजू। दोस्तों, अगर ड्राई फ्रूट में काजू का नाम ना हो तो ये तो लिस्ट नामुमकिन सी लगती है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों इसके भी टेस्ट की बात करें तो बादाम की तरह ही काजू भी बड़ा टेस्टी होता है खाने में। दोस्तों, टेस्टी होने के साथ हेल्दी भी होता है। इसमें दोस्तों potassium, magnesium, phosphorus, protein, fibre, vitamin E, vitamin B six के अलावा मेन चीज जिस पे आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है, आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको बता दें 10 ग्राम काजू में 0.3 मिलीग्राम आयरन होता है, जो कि शरीर को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर शरीर में आयरन की कमी है तो आप काजू का सेवन भी कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरे नंबर पर जो ड्राई फ्रूट आता है वो है अखरोट, यानी कि वॉलनट। दोस्तों, अखरोट को ब्रेन फ्रूट के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, दिमाग की ताकत को बढ़ाए रखने वाला ड्राई फ्रूट। दोस्तों, आपको बता दें कि इसको खाने से आपकी याददाश्त शक्ति बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क करती है, बढ़ती है अगर कमज़ोर हो गई है तो। इसके अलावा 14 ग्राम अखरोट में 0.7 मिलीग्राम आयरन भी होता है, जो कि शरीर से आयरन की कमी को दूर करने के लिए काफ़ी अच्छा ड्राई फ्रूट इसे माना जाता है।
ऐसे में अगर आयरन की कमी है शरीर में तो रोज़ाना अखरोट का सेवन भी आप कर सकते हैं एक लिमिटेड मात्रा में। दोस्तों, हमारी इस लिस्ट में अगला जो ड्राई फ्रूट है वो है पाइन नट्स। जी हाँ दोस्तों, इसमें भी आयरन अच्छी मात्रा में होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि 10 ग्राम पाइन नट्स में 0.6 मिलीग्राम आयरन होता है, जो शरीर को हेल्दी रखने के लिए तो ज़रूरी होता ही है। दोस्तों, आपको बता दें कि इसको आप कच्चा भी खा सकते हैं या फिर भून कर भी खा सकते हैं। दोस्तों, अगला ड्राई फ्रूट आता है पिस्ता। जी हाँ, पिस्ते में कई सारे पोषक तत्व और मिनरल्स पाए जाते हैं। इसको खाने से कभी भी आयरन की कमी नहीं होती, ऐसा माना जाता है। 28 ग्राम पिस्ते में 1.1 मिलीग्राम आयरन होता है। पिस्ते में मैग्नीशियम और विटामिन बी भी अच्छी तरीके से मौजूद रहता है, जो कि शरीर को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, अगले नंबर पर आती है हमारी प्यारी मूंगफली। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मूंगफली को गरीबों का बादाम और पिस्ता भी कहा जा सकता है। जी हाँ, क्योंकि यह बादाम, काजू और दूसरे अन्य ड्राई फ्रूट्स की तुलना में बहुत ज़्यादा सस्ती मिलती है, लेकिन फ़ायदे इसके उतने ही होते हैं। जी हाँ, मूंगफली में आयरन, कैल्शियम और फाइबर पाया जाता है। आपको बता दें कि रोज़ाना मूंगफली के एक चम्मच खाने से शरीर को 0.6 मिलीग्राम आयरन मिल जाता है। अगर आपके शरीर में आयरन की कमी हो गई है तो ख़ास तौर पर मूंगफली भी आप खा सकते हैं। दोस्तों, अगले नंबर पर आता है किशमिश यानी कि राइसिन। जी हाँ, किशमिश आसानी से मिलने वाला ड्राई फ्रूट है। कहीं भी आप मार्केट में चले जाइए, बड़े आसानी के साथ ही आपको मिल जाएगा, कोई भी आपको तकलीफ नहीं आएगी। इसमें भी आयरन की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो थोड़े से किशमिश खाने से आपको कई ज़्यादा लाभ देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगले नंबर पर आता है खुबानी, एप्रिकोट। दोस्तों, खुबानी एक ऐसा ड्राई फ्रूट या फिर फल माना जाता है जो कि आयरन की कमी को दूर करने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है, लेकिन इसके बारे में बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं होती है। कुछ तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन जिन्होंने इस फल के बारे में कभी सुना भी नहीं होगा, लेकिन आपको बता दें कि ये आयरन की कमी को तो दूर ही करता है, और केवल आयरन की कमी को ही नहीं, शरीर में प्रोटीन, कैल्शियम और विटामिन की भी अगर कमी है तो उसको भी दूर करता है। तो दोस्तों, हेल्दी रहने के लिए खुबानी भी आप चुन सकते हैं। अगला ड्राई फ्रूट आता है दोस्तों फिग यानी कि अंजीर। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों अंजीर जो ड्राई फ्रूट है हमारा, ये वैसे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, लेकिन अंजीर एक ऐसा ड्राई फ्रूट भी माना जाता है जो कि बहुत सारे लोगों को सूट नहीं भी होता है। जिन लोगों को सूट नहीं होता है वो बेशक इसका सेवन ना करें, लेकिन जिन लोगों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती उनके लिए बहुत ही बढ़िया ड्राई फ्रूट माना जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि अंजीर का सेवन करने के लिए आपको रात को केवल दो अंजीर को पानी में भिगोकर रख देना है और फिर सुबह इसका आप पानी भी पी सकते हैं या फिर अंजीर भी खा सकते हैं। इसी दो तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, ख़ास तौर पर ये जो अंजीर होता है ये हीमोग्लोबिन को बढ़ाने के लिए काफ़ी अच्छा ड्राई फ्रूट माना जाता है। अब बात करते हैं आखिरी ड्राई फ्रूट की दोस्तों, तो आखिरी ड्राई फ्रूट आता है मेकाडामिया नट्स।
अब दोस्तों जैसे ही मैंने ये नाम लिया होगा तो आप में से बहुत सारे लोगों का रिएक्शन ये रहा होगा कि इस नट्स के बारे में यानी कि इस ड्राई फ्रूट के बारे में बहुत से लोगों ने सुना भी नहीं होगा। लेकिन आज की इस वीडियो में जो हम आयरन की बात कर रहे हैं ना, उस आयरन की कमी को दूर करने के लिए भी मेकाडामिया नट्स भी हमारी लिस्ट में शामिल ज़रूर होगा, क्योंकि दोस्तों ये आयरन की कमी को खास तौर पर दूर करने के लिए जाना जाता है। दोस्तों इसका सेवन करने से शरीर में कभी भी आयरन की कमी नहीं होती है और ये भी एक अच्छी खासी मात्रा में आयरन की कमी को दूर कर देता है। अगर आप भी मेकाडामिया नट्स खाएंगे तो आयरन की कमी ज़रूर दूर होगी। तो दोस्तों ये थे कुल मिला के वो 10 ऐसे ड्राई फ्रूट जो कि आपके आयरन की कमी को शरीर में ज़्यादा बढ़ने नहीं देंगे, ज़्यादा और ज़्यादा आयरन की कमी नहीं होने देंगे और आयरन की कमी को धीरे धीरे करके दूर कर देंगे। तो दोस्तों यही थी मेरी आज की जानकारी। कैसी लगी वीडियो दोस्तों हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, हमें पता लगे कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई या नहीं आई। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और दोस्तों अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना। धन्यवाद दोस्तों।